खुद की तरक्की में इतना वक्त लगा दो कि दूसरों की बुराई करने का वक्त ही ना मिले। नमस्कार दोस्तों, मैं Rahul Ranjan, study India Adda digital web learning में स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है, चैनल पे आरआरबी, एनटीपीसी साथ ही साथ ग्रुप डी और SSC का क्लासेस चल रहा है। दोस्तों, आज का जो वीडियो लेकर के आया हूं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसमें लगभग 40 से 45 क्वेश्चन है। इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि दोस्तों ये इससे एक वीडियो से आपको दो से तीन क्वेश्चन दिखने को मिल सकता है, क्योंकि ये सब क्वेश्चन बहुत ही रिपीटेड होते हैं। और जो नया स्टूडेंट है इस चैनल के वीडियो सेक्शन में जाकर के देख सकते हैं और अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। प्रत्येक दिन आप लोगों के लिए जो है गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड जो है यहाँ पे स्पेशल वीडियो अपलोड किया जा रहा है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं क्वेश्चन को शुरू करते हैं। और जो नया स्टूडेंट है चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें, घंटी के बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि घंटी के बेल आइकन ऑन रहेगा तभी चैनल पे जितने भी स्टडी मटेरियल प्रोवाइड होता है उसका सीधा नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक पहुंचेगा। चलिए दोस्तों क्वेश्चन को शुरू करते हैं। और जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोग जानते हैं बेशक कमेंट किया कीजिए, क्योंकि कमेंट करने से आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा। कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा तो दोस्तों आपका जो है जीके में जो है एक्यूरेसी बना रहेगा। चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा, सौर प्रणाली की खोज किसने किया था? अगर इसका आप लोग आंसर ऑप्शन सी लगाए होंगे तो ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, कॉपरनिकस। ऑप्शन सी दोस्तों कॉपरनिकस बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सौर प्रणाली का खोज जो है कॉपरनिकस के द्वारा ही किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा, किसी ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करने वाले छोटे आकाशीय पिंड को क्या कहते हैं? इस क्वेश्चन का राइट आंसर की बात करते हैं, उपग्रह। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगर उपग्रह आप लोग लगाए होंगे तो आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, थर्ड नंबर क्वेश्चन, सौर मंडल में कुल कितने ग्रह हैं? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर की बात करते हैं, ऑप्शन ए आठ। सौर मंडल में टोटल आठ ग्रह हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्थ नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से ग्रहों के चारों ओर घूमने वाला उपग्रह नहीं है? ये दोस्तों दो ग्रह हैं जिसका नाम है बुध और शुक्र। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। बुध और शुक्र ग्रह है जिसके चारों ओर घूमने वाला कोई भी उपग्रह नहीं है। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन पे आइए, किस ग्रह को इवनिंग स्टार, सांझ का तारा इवनिंग स्टार बोला जाता है दोस्तों? उस ग्रह का नाम क्या है? उस ग्रह का नाम है शुक्र। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। शुक्र ग्रह को इवनिंग स्टार, सांझ का तारा बोला जाता है। सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन पे आइए, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सूर्य के चक्कर सबसे कम समय में लगाता है? उस ग्रह का नाम क्या है? उस ग्रह का नाम है दोस्तों Budh. Option A correct answer होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवंथ नंबर क्वेश्चन, सौर मंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है? सौर मंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह की बात करते हैं वो शुक्र ग्रह है दोस्तों। Option B is the right answer. Eight number question पे आइए। पृथ्वी अप, अपनी धुरी पर घूमता है। पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमता है दोस्तों, कि, कितने दूरी पर जो है घूमता है, ये मतलब कितना आवर लगता है, कितना टाइम जो है इसको घूमने में लगता है अपनी धुरी पे। तो दोस्तों इसका जो टाइम लगता है तेईस घंटे छप्पन मिनट चार सेकंड। पृथ्वी अपने धुरी पे घूमने में टाइम लेता है तेईस घंटे छप्पन मिनट चार सेकंड, आपको याद करना होगा। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन पे आइए। निम्नलिखित में से कौन से ग्रह के सर्वाधिक प्राकृतिक उपग्रह है? उस ग्रह का नाम है बृहस्पति। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। बृहस्पति ग्रह का सबसे अधिक प्राकृतिक उपग्रह है दोस्तों, और सबसे बड़ा ग्रह भी बृहस्पति ही है। टेंथ नंबर क्वेश्चन पे आइए। सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? दूसरा सबसे बड़ा सेकंड लार्जेस्ट की बात करते हैं वो है शनि, जो कि ऑप्शन सी में गिवन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शनि ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? शनि ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह है दोस्तों टाइटन, उसका नाम क्या है? Titan. Option A correct answer होगा। बारह नंबर क्वेश्चन पे आइए। निम्न में से किस उपग्रह के चारों ओर स्पष्ट वलय है? यह है दोस्तों ऑप्शन सी, इसका भी होगा राइट आंसर शनि। ध्यान दीजिएगा, शनि ग्रह किस, हाँ शनि ग्रह के जो है, शनि ग्रह के उपग्रह के चारों ओर दोस्तों यहाँ पे स्पष्ट वलय दिखता है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने तेरह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस ग्रह को पृथ्वी का बहन कहा जाता है? सिस्टर ऑफ अर्थ दोस्तों पृथ्वी का बहन जो है कौन से ग्रह को बोला जाता है? उस ग्रह का नाम है शुक्र ग्रह। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। चौदह नंबर क्वेश्चन भाई, उत्तरी ध्रुव का खोज किसने किया था? उत्तरी ध्रुव का खोज किया था दोस्तों रॉबर्ट पियरी ने। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। रॉबर्ट पियरी के द्वारा उत्तरी ध्रुव को खोज किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, सूर्य ग्रहण निम्न में से किस स्थिति में होता है? सूर्य ग्रहण जो होता है दोस्तों कौन से कंडीशन में होता है? ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, जब पृथ्वी और सूर्य के बीच में चंद्रमा आ जाता है तो सूर्य ग्रहण होता है, सूर्य ग्रहण होता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, अंतरिक्ष में कुल कितने तारामंडल हैं? अंतरिक्ष में कुल कितने तारामंडल है दोस्तों? 89। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा।
सत्रह नंबर क्वेश्चन पे ये, निम्नलिखित में से किनके बीच औसत दूरी को खगोलीय एकक कहा जाता है? ये दोस्तों बोला जाता है सूर्य और हाँ पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी को दोस्तों खगोलीय एकांक बोला जाता है। अट्ठारह एटीन नंबर क्वेश्चन पे ये, सूर्य में काला धब्बा क्या है? सूर्य में जो काला धब्बा दिखाई देता है दोस्तों वो क्या है? वो है धब्बे वे स्थान है जो प्रकाश उत्सर्जित करने में असमर्थ है, उस चीज को दोस्तों ब्लैक धब्बा जो है वहां पे दिखाई देता है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। 19 नंबर क्वेश्चन पे ये, सौर मंडल का कौन सा ग्रह लगभग पृथ्वी जितना बड़ा है? सौर मंडल का वह कौन सा ग्रह है दोस्तों जो पृथ्वी जितना बड़ा है? उस ग्रह का नाम है Venus. Option C correct answer होगा। 20 नंबर क्वेश्चन पे ये, निम्नलिखित में से किसे ब्लू प्लेनेट कहा जाता है? ब्लू प्लेनेट दोस्तों पृथ्वी को बोला जाता है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। 21 नंबर क्वेश्चन पे आइए, सबसे तीव्र गति से सूर्य का चक्कर लगाने वाला ग्रह कौन सा है? उस ग्रह का नाम है दोस्तों बुध। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। बुध ग्रह जो है सबसे तीव्र गति से सूर्य का चक्कर लगाने वाला ग्रह है। पृथ्वी स्थित है, पृथ्वी कहाँ स्थित है दोस्तों? ऑप्शन के अनुसार होगा सूर्य एवं मंगल के मध्य में, बीच में। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। शुक्र, हाँ, शुक्र एवं मंगल के बीच में, शुक्र पृथ्वी मंगल, हाँ ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा 23 नंबर, सूर्य एवं पृथ्वी के बीच की दूरी क्या कहा, बीच की न्यूनतम दूरी होती है? सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी न्यूनतम दूरी कब होती है दोस्तों? ये होती है 3 जनवरी को। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। 3 जनवरी को सूर्य और पृथ्वी के बीच न्यूनतम दूरी होता है। और अधिकतम दूरी कब होता है सूर्य और पृथ्वी के बीच दोस्तों? ये होता है ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। सूर्य पृथ्वी से अधिकतम दूरी होगा दोस्तों 4 जुलाई, ध्यान दीजिएगा 4 जुलाई को अधिकतम दूरी होती है और 3 जनवरी को सबसे कम दूरी होती है। याद कर लीजिएगा 4 जुलाई is the right answer. Next question है आपके सामने 25 नंबर क्वेश्चन, पृथ्वी की अपनी कक्षा में गति है। पृथ्वी की अपनी कक्षा में गति है दोस्तों पश्चिम से पूर्व की ओर। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। 26 नंबर क्वेश्चन पे ये दोस्तों वीडियो को जरूर से जरूर लाइक करके अपना जो है अपना फीडबैक देते रहिए ताकि हम लोग भी मोटिवेट होकर के आप लोगों के लिए अच्छे से अच्छे मटेरियल प्रोवाइड करा सकें। सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह निम्नलिखित में से कौन सा है? वो उस ग्रह का नाम है Ganymede. Option D correct answer होगा।
सत्ताईस नंबर क्वेश्चन पे ये पृथ्वी के सर्वाधिक निकट कौन सा ग्रह है? उस ग्रह का नाम है दोस्तों शुक्र, सबसे निकट ग्रह। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन पे आइए, सूर्य के चारों ओर पृथ्वी का परिक्रमण काल क्या है? सूर्य के चारों ओर पृथ्वी के परिभ्रमण काल क्या है दोस्तों? ये क्या है? इसका राइट आंसर की बात करते हैं, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा, अधिकतम होती है जब पृथ्वी सूर्य से निकट होता है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा, अधिकतम होती है जब पृथ्वी सूर्य के निकट होती है। सूर्य के चारों ओर पृथ्वी के परिक्रम, परिभ्रमण की चाल जो होती है अधिकतम होती है जब सूर्य पृथ्वी के निकट होती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने उनतीस नंबर क्वेश्चन, दिन व रात होने का मेन कारण क्या है? दिन रात होता है दोस्तों, इसका मेन कारण है पृथ्वी अपने अक्ष पर घूर्णन करती है, इसी वजह से। थर्टी नंबर क्वेश्चन, किसने सबसे पहले पृथ्वी की परिधि को मापा था? पृथ्वी के परिधि को मापने वाला था दोस्तों Eratosthenes. Option D correct answer होगा। सूर्य के रासायनिक मिश्रण में हाइड्रोजन का प्रतिशत कितना होता है? सूर्य के रासायनिक मिश्रण में हाइड्रोजन का सबसे ज्यादा होता है दोस्तों इकहत्तर परसेंट होता है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन पे ये निम्नलिखित में से कौन एक तारा है? ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, सूर्य जो है एक तारा है। तैतीस नंबर क्वेश्चन है, सूर्य की सतह पर हाइड्रोजन के अलावा दूसरा कौन सा तत्व बहुआयात से पाया जाता है, सबसे ज्यादा पाया जाता है? ये पाया जाता है हीलियम। ध्यान दीजिएगा, हाइड्रोजन के बाद जो है हीलियम सबसे ज्यादा पाया जाता है सूर्य में। चौंतीस नंबर, सूर्य का प्रकाश धरती पर पहुंचने में कितना मिनट लेता है? 8.3 होगा दोस्तों ऑप्शन के अनुसार, ऑप्शन ए। सूर्य के सबसे पास कौन सा ग्रह है? सूर्य के सबसे पास जो है बुध ग्रह है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। कौन सा ग्रह सूर्य की परिक्रमा 88 दिन में पूरी करता है? उस ग्रह का नाम है बुध। बुध ग्रह जो है दोस्तों सूर्य की परिक्रमा अट्ठासी एटी एट डेज में पूरा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की भ्रमण गति है। पृथ्वी की भ्रमण गति है दोस्तों 27 किलोमीटर पर मिनट।
पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है। पृथ्वी अपने अक्ष पर पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। कंफ्यूज ना होइएगा, पूर्व से पश्चिम मत बोलिए, लगाइएगा, पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? सबसे चमकीला ग्रह दोस्तों शुक्र ग्रह है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। पृथ्वी से दिखने वाला चंद्रमा की सतह उसकी कुल सतह का कितना परसेंट है? उसकी कुल सतह का दोस्तों 59 परसेंट है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। पृथ्वी से दिखने वाला चंद्रमा की सतह उसकी कुल सतह का जो है 59 परसेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन 43 नंबर क्वेश्चन है, सौर मंडल के चार सबसे विशाल ग्रह को घटते क्रम में सरियाएँ जमाएँ। ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा बी। सबसे बड़ा है दोस्तों बृहस्पति, उसके बाद शनि, Uranus, उसके बाद Neptune. सही सीरीज होता है, है ऑप्शन बी ऑप्शन के अनुसार। चौवालीस नंबर क्वेश्चन पे देखिए, निम्न में से किस वैज्ञानिक ने यह सिद्ध किया कि सूर्य के चारों ओर प्रत्येक नक्षत्र का मार्ग दीर्घवृत्ताकार है? वो था Kepler. Option D correct answer होगा। केपलर वैज्ञानिक ने सिद्ध किया दोस्तों कि सूर्य के चारों ओर प्रत्येक नक्षत्र का मार्ग दीर्घवृत्ताकार है। दोस्तों आज का सेशन यहीं पे समाप्त किया जाता है। आपका इस आप लोगों को अगर पीडीएफ चाहिए तो आप लोग टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से फ्री में पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम ज्वाइन कर लेने के बाद। और जो नया स्टूडेंट है चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल आइकन को जरूर ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि घंटी का बेल आइकन ऑन रहेगा तभी इस चैनल पे जितने भी स्टडी मटेरियल प्रोवाइड होता है दोस्तों उसका सीधा नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक पहुंचेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।